Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की video में बात करेंगे परसेंटेज के इंपॉर्टेंट सवालों की जो exam में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका, एक आदमी अपनी आय का एक निश्चित भाग बचाता है ताकि एक साल में वह एक कार खरीद सके। अगर वो इसी कार को नौ महीने में खरीदना चाहता तो उसे अपनी बचत कितने प्रतिशत बढ़ानी पड़ेगी? पहले क्या करता है, एक साल के लिए बचत करता है, मतलब एक साल में खरीदता है, ठीक है। अब एक साल की जगह क्या करता है, नौ महीने में खरीदना चाहे तो उसे अपनी बचत कितने प्रतिशत बढ़ानी पड़ेगी। क्लियर है। अब देखिए, हमें ये नहीं पता है कितनी बचत करता है वो, तो उस बचत को क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। क्लियर है। अब एक साल में खरीदता है, सबसे पहले एक साल के लिए बचत करेगा, तो एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह, तो ये बचत कितनी हो जाएगी, बारह एक्स। पहले महीने में एक्स हो जाएगी, दूसरे महीने बचत करेगा एक्स तो टू एक्स, फिर तीसरे महीने में एक्स बचत करेगा तो थ्री एक्स। ऐसे ही एक साल में बारह महीने होते हैं तो उसकी बचत कितनी हो जाएगी, बारह एक्स हो जाएगी। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब क्या कह रहा है कि उसी कार को नौ महीने में खरीदना चाहता तो उसे अपनी बचत कितने प्रतिशत बढ़ानी पड़ेगी उसी कार को। क्लियर है। अब ये तो पहले वाली बचत हो गई, दूसरी बचत मान लेते हैं वाई करता है, वो बचत बढ़ा देता है, कुछ भी कर देता है, उसे हमने क्या कर लिया, वाई मान लिया। ठीक है, यहाँ पर बात थी दोस्तों बारह महीने की, एक साल की। अब बात है कितने महीने की, नौ महीने की। ठीक है, वो नौ महीने में उसी कार को अब खरीदना चाहता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई कार है, ये कोई कार है दोस्तों, क्लियर है। इसी कार को पहले वो बारह महीने में खरीदना चाहता था, क्लियर है। अब इसी कार को वो क्या करता है, नौ महीने में खरीदना चाहता है, क्लियर है। और जो कार का जो मूल्य है वो तो एक बराबर होगा। मान लीजिए कार आपकी सौ रुपये की है, इसी सौ रुपये की कार को पहले वो बारह महीने में खरीदना चाहता था, फिर क्या उसके दिमाग में आया कि चलो कुछ बढ़त करते हैं और नौ महीने में ही खरीद लेते हैं, तो उसने अपनी बचत में कुछ ना कुछ तो बढ़त करी होगी, वही वो पूछना चाह रहा है। क्लियर है। और यहाँ पर क्या होगा, कार्य का मूल्य जब एक बराबर है, क्लियर है, यही कार पहले बारह महीने में आ रही थी, अब यही कार अब नौ महीने में आएगी। क्लियर है, तो ये एक दूसरे के बराबर हो जाएगा। क्लियर हुई दोस्तों बात। बराबर कैसे हो जाएगा, देखिए ये कुछ बचत है, एक महीने में एक्स बचत करता है, बारह महीने में बारह एक्स बचत कर लेगा। क्लियर है, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर क्या आता है, बारह महीने की जगह वो नौ महीने में ही खरीदना चाहता है, कार का प्राइस तो सेम रहेगा, क्लियर है, चाहे बारह महीने में खरीदो चाहे नौ महीने में खरीदो, कार का प्राइस तो आपका सेम है। क्लियर है, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, बराबर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, अब इसे काट लो, तीन से कट जाएगा चार बारी तो चार एक्स बराबर, तीन से कट जाएगा तीन बारी तो तीन बाई हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स बट्टे में बाई बराबर तीन बट्टे चार हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखिए पहले क्या था, एक्स उसकी बचत तीन थी, अब कितनी हो गई चार, कितनी बढ़ गई, एक बढ़ गई।
क्लियर दोस्तों, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। पहले कितनी थी? तीन, बाद में कितनी हो रही है? चार। कितना बढ़ रहा है दोस्तों? एक बढ़ रहा है। कितने पे बढ़ रहा है? तीन पे, तो एक बट्टे तीन हो जाएगा। बचत कितनी है दोस्तों उसकी? एक्स है। क्लियर है, तो एक्स पर ही तो बढ़ेगा, तो कितना बढ़ रहा है? एक कितने पर? एक्स पर बढ़ रहा है, मतलब तीन पर बढ़ रहा है। क्लियर है। और परसेंट के लिए क्या करेंगे? सौ से मल्टीप्लाई करेंगे। ये क्या हो जाएगा दोस्तों? सौ बट्टे तीन हो जाएगा। और तीन से जब सौ में भाग देंगे तो तैंतीस सही एक बट्टे तीन प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, यही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर। तो आपसे पूछा गया था उसे अपनी बचत कितने प्रतिशत बढ़ानी पड़ेगी? तैंतीस पूर्णांक एक बट्टे तीन प्रतिशत बढ़ानी पड़ेगी। यही क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब ये क्वेश्चन जब आपकी समझ में आ गया है तो अब मैं अगला क्वेश्चन आपको दूंगा, उसे आप मुझसे पहले सॉल्व कर दोगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, एक आदमी अपनी आय का एक निश्चित भाग बचाता है ताकि 16 महीनों में एक कार खरीद सके। अगर वो इसी कार को 14 महीनों में खरीदना चाहता है तो उसे अपनी बचत कितने प्रतिशत बढ़ानी पड़ेगी? वैल्यू चेंज हो गई है दोस्तों, बस सवाल आपका पहले के जैसा है। क्लियर है। अब नहीं पता है कितना बचत करता है तो एक्स मान लीजिए एक्स बचत करता है। अब 16 महीने की बात हो रही है तो 16 एक्स बचत करेगा ये। क्लियर है। यहाँ पर क्या है, 14 महीने की बात हो रही है तो वाई कितना हो जाएगा आपका 14, और ये दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे। क्लियर दोस्तों, दो से काट लीजिए, आठ बार कटेगा, आठ एक्स बराबर दो से काट लीजिए सात बाई हो जाएगा। तो एक्स बटे में बाई कितना हो जाएगा, बराबर सात बटे आठ हो जाएगा। क्लियर है। कितने की बढ़त हो रही है, एक की। क्लियर है। कितने की बचत हो रही है, पहले सात की बचत कर रहा था, बाद में कर रहा आठ की, जो यहाँ पर कितने की बचत हो रही है, एक की ज़्यादा की बचत हो रही है। क्लियर दोस्तों, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो कितने पे हो रही है बचत, सात पे ही तो हो रही है, तो एक बट्टे सात। क्लियर है। परसेंट के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई, ये एक का मल्टीप्लाई सौ से हो जाएगा तो ये आपका सौ ही रहेगा, बटे में क्या है सात, सात से सब सौ में डिवाइड देंगे तो कितना आ जाएगा, चौदह पूर्णांक दो बट्टे सात प्रतिशत आ जाएगा। यही दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं यदि पहले क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट था तो इस क्वेश्चन में दोस्तों अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। पहले क्वेश्चन को समझने में टाइम लगा होगा, लेकिन इस क्वेश्चन में तो आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा होगा समझने में। क्लियर है। उम्मीद करता हूं दोनों क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जो थोड़ा और कठिन है। क्लियर है, उसे देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। अगला क्वेश्चन है, बारह सामान की लागत मूल्य नौ सामान के विक्रय मूल्य के बराबर है और दस सामान पर छूट पाँच सामान पर लाभ के बराबर है। लाभ प्रतिशत और छूट प्रतिशत के बीच का जो अंतर है वो हमें बताना है क्या होगा। क्लियर है? क्वेश्चन को दोस्तों अच्छे तरीके से समझ लेना। देखिए करना क्या है आपको, इसमें सीपी कितना दे रखा है, सीपी आपको दे रखा है बारह, मतलब बारह सामान का जो लागत मूल्य, लागत मूल्य का मतलब क्रय मूल्य कितना है बारह, सीपी कितना है बारह बराबर एसपी कितना है नौ, ठीक है नौ आपका एसपी हो गया। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा। क्लियर दोस्तों? अब देखिए इसे कटा लेंगे, ये कट जाएगा तीन से चार बार, तीन से तीन बार। क्लियर है? सीपी कितना आ गया चार आ गया, एसपी कितना आ गया तीन। अब देखिए क्या हो जाएगा, सीपी बट्टा एसपी बराबर तीन बट्टे चार हो जाएगा। यहाँ तक तो कोई भी डाउट नहीं होगा। क्लियर दोस्तों? मतलब कॉस्ट प्राइस आपका तीन है तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया चार। कितने का प्रॉफिट ले रहा है वो, यहाँ पर एक का प्रॉफिट ले रहा है। यहाँ तक कोई भी डाउट आपको नहीं होगा। अब देखिए आगे समझते हैं, यहाँ पर क्या दे रखा है, दस सामान पर पांच सामान पर लाभ के बराबर छूट है इसकी। क्लियर दोस्तों? अब देख लेते हैं, दस सामान मतलब दस कितना है आपका, सामान पर छूट का मतलब क्या है डिस्काउंट, तो डिस्काउंट आ गया बराबर। पांच सामान पर लाभ का मतलब क्या है प्रॉफिट, तो पांच आपका क्या आ गया प्रॉफिट आ गया। क्लियर है? इसे काटेंगे पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस कटेगा तो टू डी बराबर एक प्रॉफिट। क्लियर है? तो इसे हम जब कन्वर्ट करेंगे तो डी पी इक्वल टू क्या आ जाएगा, एक के बटे में दो आ जाएगा। क्लियर है? अब देखिए क्वेश्चन को समझने की बारी अब आई है। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, लाभ प्रतिशत और छूट प्रतिशत के बीच का हमें अंतर बताना है। कोई बात नहीं। अब देखिए आप यहाँ पर देखेंगे कॉस्ट प्राइस आपका कितना था तीन था, सेलिंग प्राइस कितना था चार था, कितने का प्रॉफिट हुआ एक का हुआ। मतलब तीन की चीज़ को हमने चार में बेचा तो एक का प्रॉफिट हुआ, और यहाँ पर प्रॉफिट बराबर कितना आ रहा है दो आ रहा है। यहाँ पर प्रॉफिट एक का है, यहाँ पर प्रॉफिट दो का है। अब गड़बड़ होगी दोस्तों, इसीलिए कह रहा हूँ क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझ लीजिए। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा, सॉल्व कर लिया। अब क्या कह रहा हूँ मैं आपको, क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझ लीजिए। अब देखिए प्रॉफिट यहाँ पर दो का है, यहाँ पर प्रॉफिट एक का है। हमें क्या चाहिए, प्रॉफिट हमें बराबर करना है। तो बराबर कैसे होगा, इधर दो का प्रॉफिट है तो इधर का भी दो कर लो, मल्टीप्लाई इधर दो से कर लो, इधर दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें भी दो से मल्टीप्लाई होगा, इसमें भी दो से होगा। क्लियर है? अब देखिए कॉस्ट प्राइस आपका कितना आ जाएगा, तीन दूनी छः आ जाएगा, कॉस्ट प्राइस आपका छः हो गया। सेलिंग प्राइस आपका कितना आ जाएगा, चार दूनी आठ, सेलिंग प्राइस आठ हो गया। क्लियर दोस्तों? अब क्या है, अंकित मूल्य आपका कितना आ जाएगा, अंकित मूल्य मतलब मेन प्राइस कितना आ जाएगा दोस्तों आपका अंकित मूल्य। अब देखिए यहाँ पर समझिए अंकित मूल्य कितना आ जाएगा, यहाँ पर सेलिंग प्राइस आपका कितना है आठ है। डिस्काउंट कितना दे रखा है? एक का। देखिए दोस्तों, नौ रुपये की चीज़ पर, नौ रुपये की चीज़ को आठ रुपये में बेचेंगे तो कितने का डिस्काउंट मिलेगा? एक का ही तो मिलेगा। तो यहाँ पर डिस्काउंट आपको कितने का दे रखा है? एक का डिस्काउंट आपको यहाँ पर दे रखा है। क्लियर है? बात समझ में होगी। देखिए छः रुपये की चीज़ को आठ रुपये में बेच रहा है, दो का प्रॉफिट हो रहा है। देखिए छः रुपये की चीज़ को आठ रुपये में बेच रहा है, कितने का प्रॉफिट हो रहा है? दो का। और यहाँ भी प्रॉफिट कितने का था? दो का। अब बराबर हो गया। अब देखिए नौ रुपये की चीज़ को आठ रुपये में बेच रहा है, कितने का डिस्काउंट हो रहा है? एक रुपये की छूट हो रही है, एक रुपये का डिस्काउंट हो रहा है। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ रही है। अब देखिए छः रुपये की चीज़ पर दो रुपये का फायदा हो रहा है। क्लियर है, समझ में आ रही है दोस्तों बात। छः रुपये की चीज़ को दो रुपये में बेच रहा है, इसका मतलब दो बट्टा छः हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इसे जब सॉल्व करेंगे तो दो एक कम दो, दो तिहाई छः आ जाएगा, मतलब एक बट्टे का तीन आ जाएगा। क्लियर है। करना क्या है हमें? लाभ प्रतिशत और छूट प्रतिशत के बीच का अंतर बताना है। क्लियर दोस्तों, यहाँ तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। तो एक बट्टे तीन हो गया, लाभ हो गया। क्लियर है। देखिए दो रुपये का लाभ था छः रुपये की चीज़ पर, तो दो रुपये का लाभ था छः रुपये की चीज़ पर, हमने लिख लिया, लाभ हो गया। अब डिस्काउंट ले लेते हैं। क्लियर है। नौ रुपये की चीज़ थी, आठ रुपये में बेची, कितने का डिस्काउंट है दोस्तों? एक का डिस्काउंट है। एक बार कितने बेच रहे हैं? नौ रुपये पे, तो एक बट्टे नौ हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। करना क्या है, दोनों का अंतर अंतर कर लीजिए। अब तीन का नौ का आप एलसीएम लेंगे तो नौ ही आ जाएगा। तीन से नौ काटेंगे तीन बार, तीन एक कम तीन हो जाएगा, माइनस नौ से काटेंगे नौ को एक बार जाएगा, एक एक कम एक हो जाएगा, तीन में से एक जाएगा दो बट्टे नौ। क्लियर है। परसेंट के लिए क्या करेंगे, परसेंट के लिए सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका दो सौ बटे का नौ, और नौ से जब दो सौ को काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, ये चला जाएगा दोस्तों बाईस पूर्णांक दो बट्टे नौ प्रतिशत आपका सही आंसर हो जाएगा। क्या था, छूट का और लाभ का आपसे प्रतिशत का अंतर पूछा था, तो कितने का अंतर है, बाईस पूर्णांक दो बट्टे नौ प्रतिशत का अंतर है। क्लियर, देखिए कैसे, नहीं समझ में आया है तो समझ लीजिए। देखिए सेलिंग प्राइस आपका आठ था, छः रुपये की चीज़ को आठ रुपये में बेचा तो कितने का प्रॉफिट हुआ, दो का, तो दो बटे छः आ गया। ये तो हो गया दोस्तों आपका प्रॉफिट। क्लियर है। अब बात करते हैं छूट की। नौ रुपये की चीज़ थी, आठ रुपये में बेचा, कितने की छूट मिली, एक की, तो एक रुपये की छूट मिली नौ रुपये पर, तो एक बट्टे नौ आ गया। ये हो गया दोस्तों लाभ, ये हो गया आपका छूट डिस्काउंट, दोनों का कर लिए अंतर, माइनस का साइन है, अंतर कर लिया, अंतर कर लिया, इनका एलसीएम लिया नौ आ गया, तीन माइनस एक हो गया, मतलब दो बट्टे नौ। परसेंट में कन्वर्ट करना है तो सौ से मल्टीप्लाई किया, बाईस पूर्णांक एक बट्टे नौ का अंतर आ गया दोनों के बीच में। क्लियर दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह सामान की लागत मूल्य बारह सामान के विक्रय मूल्य के बराबर है और आठ सामान पर छूट छः सामान पर लाभ के बराबर है, केवल छूट प्रतिशत बताएं। यदि आपने पिछले क्वेश्चन को अच्छे से समझा है तो ये क्वेश्चन आपके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बिल्कुल पहले के ही जैसा क्वेश्चन है। कितना है? पंद्रह सामान की लागत मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस आपका कितना है? पंद्रह आपका कॉस्ट प्राइस हो गया बराबर, ठीक है। बारह सामान के विक्रय मूल्य बारह आपका सेलिंग प्राइस हो गया। क्लियर है? इसको हम जब काट लेंगे तीन से कटेगा पाँच बारी, क्लियर है, ये तीन से कटेगा चार बारी, तो ये क्या आ गया सी पी बटे में एस पी कितना आ जाएगा? चार बटे पाँच आ जाएगा। क्लियर है? चार रुपये की चीज़ को दोस्तों पाँच रुपये बेचेंगे, कितने का प्रॉफिट होगा? एक रुपये का प्रॉफिट होगा। यहाँ तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। क्लियर है? अब बाद में क्या करा है, आठ सामान पर छूट छः सामान पर लाभ के बराबर है। आठ सामान पर छूट मतलब डिस्काउंट, ठीक है, तो आठ पर डिस्काउंट कितने के बराबर है? छः पर प्रॉफिट के। क्लियर है? दो से काटो चार बार, दो से काटो तीन बार, डी बट्टे पी बराबर कितना आ जाएगा? तीन बट्टे चार आ जाएगा। क्लियर है? यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यहाँ पर देखिए चार रुपए की चीज़ थी, पाँच में बेचा, एक रुपये का प्रॉफिट हुआ। यहाँ प्रॉफिट आपको कितने का दे रखा है? चार का। पी बराबर कितना आया है? चार। प्रॉफिट आपको यहाँ पर चार का दे रखा है। क्लियर है? लेकिन प्रॉफिट हमारा एक बराबर होना चाहिए, इसलिए क्या करेंगे, जैसे पहले इसका मल्टीप्लाई इसमें कर दिया था ऐसे ही इस बार कर दो, तो चार का मल्टीप्लाई इसमें भी करेंगे चार हो जाएगा, चार का मल्टीप्लाई इसमें भी, चार का मल्टीप्लाई इसमें भी। क्लियर है? तो कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा सी पी चार चौके सोलह हो जाएगा। क्लियर है? एस पी क्या हो जाएगा? पाँच चौके बीस हो जाएगा। क्लियर है? और हमारा मैन पी एम पी क्या हो जाएगा? क्लियर है? हमारा अंकित मूल्य क्या हो जाएगा? अंकित मूल्य हो जाएगा दोस्तों, देखिए डिस्काउंट कितना है हमारा, तीन का डिस्काउंट है, तो हमारी देखिए तीन का डिस्काउंट है तो हमारी तेईस रुपये की चीज़ होगी, उसे हम बीस रुपये में बेचेंगे तभी तो तीन का डिस्काउंट होगा। क्लियर है? सोलह रुपये की चीज़ को बीस रुपये में बेच रहे हैं, चार का प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ भी प्रॉफिट चार का दे रखा है। अब दोनों जगह पर इक्वल हो गया प्रॉफिट, चार का मल्टीप्लाई एक से कर दिया चार हो गया, यहाँ भी प्रॉफिट चार हो गया, यहाँ भी प्रॉफिट चार हो गया। अब कोई दिक्कत नहीं है, अब आराम से सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? तेईस रुपये की चीज़ होगी, तीन का डिस्काउंट दे रहे हैं तभी तो बीच में बीस में बिकेगी। क्लियर है? यहाँ भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब आप इसे कर लीजिए, बस आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर दोस्तों? देखिए यहाँ पर क्या है, सोलह रुपये पे चार रुपये का प्रॉफिट। क्लियर है? तो क्या हो जाएगा, चार बट्टे सोलह हो जाएगा बराबर। इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार एकम चार, चार चौके सोलह, एक बट्टे चार हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? यहाँ तो कोई डाउट नहीं होगा। इसे परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई। क्लियर है? ये हो जाएगा ऊपर सौ, चार से जब सौ को काटेंगे तो कितनी बारी कटेगा, पच्चीस बारी कटेगा। क्लियर है? पच्चीस परसेंट कट गया, यहाँ तो कोई डाउट नहीं है। ये हमने प्रॉफिट पहले सॉल्व कर लिया। अब क्या करेंगे, डिस्काउंट को सॉल्व कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, डिस्काउंट कितने का है, तीन का डिस्काउंट है। कितने पर है तीन का डिस्काउंट, तेईस पर है।
तेईस रख लेंगे। क्लियर है? परसेंट के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई करेंगे इसको भी, ये हो जाएगा कितना ऊपर तीन सौ हो जाएगा, बटे में कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा। अब तेईस से जब तीन सौ को काटेंगे तो कितनी बारी जाएगा दोस्तों, ये चला जाएगा आपका तेईस एकम तेईस कट गया, सात बचेगा सत्तर, तेईस त्रिक का उनहत्तर हो जाएगा, पॉइंट बच लग जाएगा, वन बचा, तो इसे क्या करेंगे वन वन बारी कर लेंगे। पॉइंट के बाद वन आ जाए, पॉइंट वन टू आ जाए, कुछ भी आ जाए दोस्तों, ज़्यादा बड़ी संख्या तो नहीं होती है। पॉइंट लगा एक बचा, अब एक में तो तेईस से भाग जाएगा नहीं, तो पॉइंट वन वन हमने यहाँ पर लिख लिया। क्लियर है? क्या करेंगे, आपसे क्या पूछा है, केवल छूट प्रतिशत बताएं। क्लियर है? तो ये है दोस्तों आपका लाभ प्रतिशत, ये है दोस्तों आपका डिस्काउंट, दोनों का कर लीजिए अंतर, ठीक है, दोनों का अंतर कर लेंगे, मतलब 25 माइनस तेरह पॉइंट वन वन। क्लियर है? अब 25 में से इसको घटाएंगे तो कैसे घटाएंगे, देखिए पच्चीस पॉइंट दो जीरो लग जाएंगे, तेरह पॉइंट वन वन हो जाएगा, दस में से एक गया नौ, नौ में से एक गया आठ, पॉइंट चार में से तीन जाएगा एक बचेगा, दो में से एक जाएगा एक, तो ग्यारह पॉइंट एट्टी नाइन क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन भी दोस्तों आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। क्लियर है? यदि ऐसा क्वेश्चन exam में पूछा जाएगा तो आप सॉल्व करके आएंगे, बिल्कुल भी परेशान मत होना दोस्तों। यदि समझ में नहीं आया है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, ठीक है दोस्तों। यदि समझ में आ गया है तो एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।